हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी गेहूँ के आटे और आलू के स्टफ्ड चीला। फ्रेंड्स, आप इसको सुबह Breakfast में बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकती हैं, बहुत जल्दी बन जाते हैं और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है तब आप इनको बना सकती हैं। तो चलिए इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और ये मैंने यहाँ पर एक कटोरी गेहूँ का आटा ले लिया है, आटा इसमें डालेंगे। आधी कटोरी दही डालेंगे। एक तिहाई चम्मच मैंने यहाँ पर एक कुटी हुई लाल मिर्च ली है, आप चाहे तो इसकी जगह लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकती हैं। आधी चम्मच नमक डालेंगे, नमक आप अपने टेस्टी अकॉर्डिंग डालें। और एक तिहाई चम्मच हल्दी का पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम इसमें मिला देते हैं। तो मैंने दही को अच्छे से मिक्स कर दिया है इसमें। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक स्मूथ बैटर बना के तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, हम बैटर को अच्छे से फेंट लेंगे ताकि इसमें लम्स बिल्कुल ही ना रहें। हमें इसको अच्छे से इस तरह से इसका स्मूथ बैटर बना के तैयार करना है। इसमें टोटल डेढ़ कप पानी का यूज हुआ है और ये बैटर हमारा बन गया है। तो अब हम बैटर को कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। जब तक बैटर अच्छे से सेट हो रहा है, जब तक हम इसके लिए स्टफिंग बना के तैयार कर लेते हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके एक पैन रखेंगे और इसमें हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे। फ्रेंड्स, हम इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज नहीं कर रहे हैं इस नाश्ते में, हम इसको थोड़ा हेल्दी बना रहे हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें हम आधी चम्मच जीरा डालेंगे, आधी चम्मच राई के दाने डाल देते हैं और एक पिंच हींग डाल देंगे और इनको थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ये एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। और छः से सात मैंने यहाँ पर ये करी पत्ते लिए हैं, इनको हम इस तरह से तोड़ के डाल देंगे। और एक हरी मिर्च को मैंने इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेते हैं। और अब हम प्याज को थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा इसका कलर देखिए इस तरह से चेंज हो गया है। तो ये मैंने यहाँ पर कुछ मटर के दाने ले लिए हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ये फ्रेश मटर ली है, आप चाहें तो फ्रोजन मटर भी ले सकती हैं। अगर आप इसको, आप इसमें फ्रोजन मटर ले रही हैं तो उसको हम आप एक मिनट के लिए फ्राई करें, बट मैंने यहाँ पर ये फ्रेश मटर ली है तो इसको हम दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। देखिए दो से तीन मिनट तक मैंने मटर को फ्राई कर लिया है और मटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गए मटर के दाने। तो फ्रेंड्स, हम मैंने यहाँ पर ये दो बड़े साइज़ के आलू ले लिए थे, इनको मैंने अच्छे से बॉईल करके इस तरह से मोटा मोटा सा मैश कर लिया है। आलूओं को भी इसमें हम डाल देंगे और इनको थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। तो इनको मिक्स करने के बाद अब हम साथ ही साथ इसमें मसाले डालेंगे। तो एक तिहाई चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे, एक तिहाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और आधी चम्मच आमचूर का पाउडर, इससे बहुत ही चटपटा टेस्ट आएगा। और आधी चम्मच नमक डालेंगे। मसाले हमें इसमें हिसाब से ही डालने हैं, क्योंकि हमने पहले बैटर में भी मसाले डाले हैं। तो इन सभी चीज़ों को भी अच्छे से हम इसमें मिला देते हैं। और दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से आलू और मसालों को फ्राई कर लेंगे। देखिए, इस तरह से मैंने आलू मसालों को अच्छे से फ्राई कर लिया है तो आप देख सकती हैं अभी इसमें थोड़े से मोटे मोटे से टुकड़े दिख रहे हैं। तो अब हम एक आलू मैसर ले लेंगे और अच्छे से आलू और मटर के जो मोटे मोटे दाने दिख रहे हैं उनको हम इस तरह से मैश कर लेते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने इनको अच्छे से मैश कर लिया है और ये अच्छी सी स्टफिंग बनके हमारी तैयार हो गई है। ये देखिए, तो ये देखिए स्टफिंग हमारी बन गई है। तो हम लास्ट में थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ डाल देते हैं और इनको भी हम इसमें मिला देते हैं। और अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और स्टफिंग को हम थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो स्टफिंग को अब हम एक प्लेट में निकाल देंगे ताकि जल्दी से ठंडी हो जाए। और पाँच से दस मिनट के लिए हम स्टफिंग को इस तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए स्टफिंग थोड़ी सी ठंडी हो गई है। तो अब हम इसमें से थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से स्टफिंग लेंगे और हाथ से इसको रोल करते हुए इस तरह से सिलेंडर आकार में इनको बना लेते हैं। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इनको बाद में भी इस तरह से बना बना के डाल सकती है, बट इस तरह करने से क्या होता है कि आप इनको पहले से बना के रख लेंगे तो नाश्ता हमारा थोड़ा जल्दी से बन जाएगा, यानी कि फटाफट से हम इनको फिर बना लेंगे बाद में। तो पहले से ये प्रोसेस सारा कर लेंगे तो थोड़ा जल्दी बन जाएगा, इसलिए हम पहले से ही मैंने यहाँ पर कुछ बना के रख लिए हैं। तो इधर बैटर को रखे हुए दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं और देखिए बैटर अच्छे से फूल गया, यानी कि अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसमें थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे और इनको भी इसमें मिला देते हैं। और ये फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बेकिंग सोडा लिया है। फ्रेंड्स ये एक तिहाई चम्मच से भी थोड़ा सा कम बेकिंग सोडा है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालेंगे बस, इससे थोड़े से अच्छे से हमारे जो चीले बन जाएं। तो बैटर हमारा बन गया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके एक तवा रखा हुआ है और इसमें हम कुछ बूंदें ऑयल की डाल देते हैं। ऑयल को अच्छे से इस पर फैला देते हैं। और अब हमने जो बैटर बना के रखा है उसमें से हम थोड़ा सा बैटर लेंगे एक स्पून भर के और अच्छे से इसको फैला दें। फ्रेंड्स हम इसको गोल नहीं बना रहे हैं, इस तरह से हम इसको थोड़ा सा लंबाई में फैला देंगे। आप चाहें तो गोल भी बना सकती हैं। तो इस तरह से हम इसको फैलाने के बाद कुछ बूंदें हम इस पर ऊपर से ऑयल की डाल देते हैं। तो अब हम इसको कवर के दो मिनट के लिए इसको हम सिकने देते हैं। और दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको चेक कर लेते तो आप देख सकती हैं ऊपर से इसका कलर चेंज हो गया है, यानी कि नीचे से सिक गया है। तो अब हम इसको पलट देते हैं। ये देखिए कितना अच्छा सा इसका कलर आ गया है ऊपर से। तो अभी हम इसको एक दो मिनट के लिए और सेक लेंगे इसी तरह से। तो एक दो मिनट के बाद हम इसको फिर से चेक कर लेते हैं। तो देखिए नीचे से भी कितना अच्छा सा इसका कलर आ गया है।
तो अब हमने जो आलू की स्टफिंग बना के रखी इस तरह से सिलेंडर आकार में जो हमने बनाए हैं, उनको हम इसमें लगा देते हैं इस तरह से और इनको हम फोल्ड कर देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये नाश्ता बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। अगर वो खाना नहीं खाते हैं, रोटी खाने नहीं खाते हैं तो इस तरह से आप उनको अगर रोल्स बना के देंगी तो बच्चों को तो ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। तो इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे। तो सेम प्रोसेस से हम फिर से ऑयल लगा देते हैं और बैटर डालेंगे। बैटर को थोड़ा सा इस तरह से लंबा कर देते हैं और इसको भी हम सेक सेक लेंगे दोनों साइड से अच्छे से। फ्रेंड्स, अगर आपको लग रहा है कि आप सुबह जल्दी ऑफिस में जा रही हैं, जल्दी बच्चों के लिए breakfast बनाना है और आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है, तो आप क्या करें कि शाम को ही जो हमने स्टफिंग बनाई थी आलू की, वो आप इस तरह से बना के रख दें और सुबह आटे का बस बैटर बना के आप इस तरह से बच्चों को चीला बना के दे सकती हैं इस तरह से स्टफ्ड करके। फ्रेंड्स, बहुत हेल्दी होता है क्योंकि मैंने यहाँ पर गेहूँ के आटे से बनाया है, तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करके देखें, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो ये देखिए इस तरह से ये भी सिक गया है दोनों साइड से। तो अब हम इसमें फिर से स्टफिंग लगा देते हैं और इसको भी हम अच्छे से फोल्ड कर देते हैं। ये थोड़ा गर्म है तो हम इसको थोड़ा सा कलची की सहायता से सावधानी से इसको फोल्ड करेंगे। ये देखिए, तो इसी तरह से हम यहाँ पर सारे चीले बना बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब मैं आपको एक कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, वाह कितना यम्मी लग रहा है देखने में। ये बच्चों बड़ों सभी को बहुत ही पसंद आएगा नाश्ता। तो आप इसको टमाटो सॉस या हरी चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।